Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में दिया गया है कि कोई पेंडुलम क्लॉक है consist of an iron rod, okay, iron rod से बना हुआ है और उसमें एक हैवी small bob लगा हुआ है। If it is design to keep correct time at 20 degree Celsius, अगर इसको ऐसा डिज़ाइन किया गया कि ये 20 डिग्री सेल्सियस पे हमें क्या देगा, करेक्ट टाइम देगा, तो उसने पूछा है कि how fast और slow, जब इसको मेज़र किया जाए 40 डिग्री सेल्सियस पे तो क्या ये फास्ट हो जाएगा या slow हो जाएगा, ये हमें क्या करना है, डिस्कस करना है। Okay, coefficient of linear expansion दे रखा है हमारे पास आयरन के लिए कितना होता है, 1.2 point two into ten to the power minus five per degree Celsius. Okay, तो first of all we know that कि टाइम पीरियड ऑफ क्लॉक क्या होता है, T is equals to two pi under root L by G. Okay, और एल को हम यहाँ एल थीटा कर देते हैं, मतलब किसी भी टेम्परेचर पे। तो अगर यहाँ पे हम इस तरीके से लिखें T is equals to two pi under root L naught one plus alpha theta, okay, upon में क्या हो गया, जी हो गया। एल मतलब किसी भी टेम्परेचर पे जो वैल्यू होती है उसकी वैल्यू हो गई, ठीक है। तो अब यहाँ से हम क्या करते हैं कि इसको हम एल यहाँ मान लेते हैं कि ये टी नॉट जो है हमारा, टी नॉट की वैल्यू क्या है, एल नॉट अपॉन जी के इक्वल है, और एल नॉट जो है हमारी जो वैल्यू है ओरिजिनल टेम्परेचर, मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस पे जो लेंथ है उस पे है। ओके, तो अगर हम यहाँ से इसको ऐसे लिखें T is equals to two pi under root L naught by G one plus alpha theta, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको रूट में ये मान लिया कि ये टी नॉट है, तो टी इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, और यहाँ पे टू पाई भी लगा दिया मैंने, तो टी इज इक्वल्स टू आ जाएगा T naught one plus alpha theta के पावर क्या आ जाएगा, पावर वन बाई टू। ये आ गई हमारी टी की वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं हम, तो ये हमारा एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जो हमारा था वैल्यू वो आ गया। तो सबसे पहले सारा करेक्ट टाइम कितने पे मिल रहा है, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे, तो टी एट ट्वेंटी डिग्री कितना मिल जाएगा हमारा, T equals to T naught one plus alpha twenty degree Celsius. ये हमारा हो गया वैल्यू ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे। फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे क्या होगा, T forty equals to T naught one plus alpha into forty degree Celsius, ये हो गया। ओके, तो अब यहाँ से हम इसको क्या करते हैं, हमें वैल्यू फाइंड करना है कि क्या वो करेक्ट टाइम देगा, तो हमें कंपेयर करना होगा यहाँ पे कि दोनों का टाइम पीरियड अगर हम कंपेयर कर देंगे तो उस हिसाब से हमें पता चल जाएगा कि क्या slow हो रही है वो जो हमारी हाँ क्लॉक है वो slow हो रही है और फास्ट हो रही है। तो इसको क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं टी forty upon T twenty okay तो जब इसको डिवाइड करेंगे तो टी नॉट टी नॉट वाले टर्म तो कैंसिल हो जाएँगे। यहाँ से हमें क्या मिलेगा? One plus alpha into forty degree Celsius upon में क्या आ जाएगा? One plus alpha into twenty degree Celsius okay ये वैल्यू आ जाएगी यहाँ से। अब हमें क्या करते हैं कि यहाँ से अगर इसको सॉल्व करें तो ये कितना आ जाएगा? यहाँ पे पावर छूट गया, यहाँ वन बाई टू यहाँ पे भी होगा और वन बाई टू यहाँ पे भी होगा, ओके? तो वन बाई टू यहाँ पे भी होगा और वन बाई टू यहाँ पे भी होगा, ठीक है? तो अगर हम बाइनोमियल का एक्सपेंशन का यूज करें तो उसमें क्या होता है, पावर से मल्टीप्लाई हो जाता है। जस्ट लाइक कि मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूँ, T theta equals to T naught one plus alpha theta by two, okay? तो अगर वहाँ पे यही टर्म अगर हम यहाँ पे यूज करें, इस टर्म को अगर यहाँ यूज किया जाए तो ये हमारे जो टर्म आएँगे वो कुछ इस तरीके से आएँगे, T forty upon T twenty, one plus twenty alpha और ये कितना आएगा, one plus ten alpha, okay, ये आएगा। अब यहाँ से क्या करते हैं कि इस वाले टर्म को ऊपर ले जाते हैं। This implies that T forty upon T twenty equals to one plus twenty alpha, okay, और यहाँ पे क्या आएगा, one plus ten alpha to the power minus one, ठीक है। फिर से क्या करते हैं, using binomial expansion, using binomial binomial expansion, okay, binomial expansion का क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो T forty upon T twenty, okay, ये क्या होगा, ये कितना आ जाएगा, वन प्लस ट्वेंटी अल्फ़ा और ये कितना आ जाएगा, one minus ten alpha. Further इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू कितनी मिल जाएगी, तो यहाँ इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, वन मल्टीप्लाई कर देते हैं, माइनस टेन अल्फ़ा प्लस ये alpha plus twenty alpha minus two hundred alpha square. तो अल्फ़ा स्क्वायर वाला टर्म बहुत ही स्मॉल हो जाएगा क्योंकि अल्फ़ा खुद क्या होता है, ten to the power minus five range का है और उसका स्क्वायर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ten to the power minus ten. तो ये क्या है, this term can be neglected, okay, इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, टेन अल्फ़ा में से, तो यहाँ बचेगा T forty upon T twenty, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, one plus ten alpha, okay. अब क्या करते हैं, फ्रैक्शनल चेंज लेते हैं, T forty upon T twenty minus one, तो equals to one plus ten alpha minus one, दोनों तरफ से माइनस वन कर दिया तो टी टी फोर्टी Minus T twenty upon T twenty, ये कितना आ जाएगा? टेन अल्फ़ा, ओके। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी? टेन अल्फ़ा आ गई, ठीक है। फ्रैक्शनल चेंज हमने कैलकुलेट कर लिया। अल्फ़ा कितना दिया है क्वेश्चन में हमारे पास? अल्फ़ा की वैल्यू जो दिया है one point two into ten to the power minus five, तो ये कितना आ जाएगा? One point two into ten to the power minus four पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो फ्रैक्शनल चेंज हमारा इतना आ गया। अब यही हम क्या करते हैं कि हमारा जो एक, हाँ, ट्वेंटी फोर आवर्स में कितने का चेंज होगा, तो उसमें हमने क्या किया, इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। ये हमारा किसकी वैल्यू आ गई, एक तरह से डेल्टा टी की वैल्यू आ गई। तो जो हमारा चेंज आएगा अब, तो उस चेंज के लिए हम क्या करेंगे, now change in twenty four hour, okay. जो 24 आवर्स में चेंज आएगा वो किसके इक्वल आएगा, 24 into one point two into ten to the power minus four. तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये कितना आएगा, 10.4 आएगा, ओके। तो हमारा मतलब डेली जो टाइम में लॉस हो रहा है, तो लॉस क्यों हो रहा है, तो ये भी हम देख सकते हैं कि हमारे पास रिलेशन क्या है, टाइम पीरियड का जो रिलेशन होता है वो ये होता है, ठीक है। अगर हम TEMPERATURE बढ़ाएंगे तो लेंथ क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा, ओके। और लेंथ इंक्रीज हो जाएगा तो यहाँ पे ये जो वैल्यू होगी, यहाँ पे हमारी जो लेंथ है वो इंक्रीज होगी, ओके। और लेंथ इंक्रीज होने से टाइम पीरियड क्या होता है, इंक्रीज हो जाएगा, ओके। तो टाइम पीरियड बढ़ जाएगा तो क्लॉक्स क्या करने लगेंगे, स्लो हो जाएंगे, ओके। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि टाइम पीरियड इंक्रीजेस, सॉरी ये TEMPERATURE है, तो टाइम पीरियड इंक्रीजेस, अगर हमारा TEMPERATURE बढ़ता है तो टाइम पीरियड बढ़ता है, Therefore clocks run slow, तो क्लॉक्स क्या हो जाएंगी, स्लो रन करने लगेंगे क्योंकि टाइम पीरियड क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, ओके। तो कितने मतलब कितने सेकंड से लो हो जाएंगी, तो ये हमने टाइम भी कैलकुलेट किया है कि इतने सेकंड से क्या होगा, वो लॉस कर जाएंगी, ओके। तो यही हमारा क्या है, रिक्वायर्ड वैल्यू है।